अगर किसी मिस्त्री, ठेकेदार या इंजीनियर को ईंटों का नॉलेज नहीं होगा ना, तो वो घर नहीं बना पाएगा। अगर बनाएगा तो ऐसा बनाएगा कि बस घर ही बना होगा। इसी तरीके से हर एक फील्ड के अंदर बिल्डिंग ब्लॉक्स को समझना बहुत जरूरी है, यानी कि सबसे छोटे से छोटे यूनिट को समझना बहुत जरूरी है। एक राइटर के लिए बिल्डिंग ब्लॉक्स ऑफ writing कौन कौन से होते हैं, आया वो राइटर किस तरीके से वर्ड्स को चूज करता है, सेंटेंसेस कैसे बनाता है, या वो राइटर किस तरीके से पैराग्राफ को स्ट्रक्चर करता है, एट द एंड पूरे का पूरा Scientific Writing का जो आर्टिकल है उसे किस तरीके से रिफाइन करता है। यही सब कुछ हम सीखने वाले हैं आज के इस लेक्चर में। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है डॉक्टर मोहम्मद अम्मार तुफैल और आज है Scientific Writing मेंटरशिप प्रोग्राम का डे सिक्स। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये हमारा छह माह का प्रोग्राम है जिसके अंदर हम आज डे सिक्स के ऊपर हैं। डे सिक्स हमें क्या कहता है, लेट्स जंप इनटू इट। आज हम पढ़ने वाले हैं building blocks of writing, scientific writing, academic writing या किसी भी किस्म की writing के अंदर ये सारे रूल्स अप्लाई होते हैं। Even though if you are writing a social media post तब भी ये रूल आपके पास अप्लाई होंगे। So building blocks of writing में तीन किस्म के मेजर जो हैं वो बिल्डिंग ब्लॉक्स हैं, यानी कि जिन पे पूरे का पूरा writing जो है वो मुनहसिर होती है, ये डिपेंड करती है। सबसे पहला है word choice. आप वर्ड्स को कैसे चूज करते हैं, यानी कि कौन-कौन से ऐसे वर्ड्स हैं जो आप चूज करके एक सेंटेंस को बना रहे हैं। ऑब्वियसली जब वर्ड्स बनेंगे तो सेंटेंस बनेगा, सेंटेंस अच्छे होंगे तो पैराग्राफ अच्छा होगा। इसकी वही मिसाल है, अगर ईंटें अच्छी होंगी तो एक दीवार अच्छी बनेगी, और अगर दीवारें अच्छी होंगी तो एक कमरा अच्छा बनेगा, और एक कमरा अगर अच्छा बनेगा तो पूरे के पूरा घर अच्छा बनेगा। ऑब्वियसली अब ईंटों से अकेली दीवारें नहीं बनती बल्कि बेस भी बनती है। तो building blocks of writing are also base of writing. सीखना चाह रहे हैं ना? अगर आप नहीं सीखना चाह रहे तो कोई मसला नहीं है, इस वीडियो को स्किप कर दें, लेकिन अगर आप सीखना चाह रहे हैं तो please write down in the comment section. तीन किस्म के बिल्डिंग ब्लॉक्स हैं, word choice, sentence structure and paragraph structure. अब इन तीनों को बारी-बारी देखते हैं। सबसे पहले आती है बात word choice की। There are few rules of principles और प्रिंसिपल्स ऑफ word choice. पहला है वर्ड्स शुड बी प्रिसाइज। बहुत ही प्रिसाइज किस्म के वर्ड्स आपने चूज करने हैं, ऐसे वर्ड्स चूज करने हैं जो जामे लफ्जी मतलब आपको बता सकें। फिर वर्ड्स शुड बी सिंपल, ऐसे मुश्किल अल्फाज का चुनाव नहीं करना जो आपको या किसी पढ़ने वाले को, रीडर को गूगल करने पे मजबूर कर दे। तीसरी चीज, वर्ड शुड बी नेसेसरी, यानी कि आपने वही वर्ड्स चूज करने हैं जो बहुत ही ज्यादा जरूरी हों। प्रिसाइज, सिंपल, नेसेसरी। और ऑब्वियसली इन तीनों को अगर मिलाएं तो हमारे पास एक बड़ी स्टेटमेंट बनती है which is omit needless words, यानी कि आपने जो गैर ज़रूरी अल्फाज हैं उन्हें निकाल देना है। अब होता क्या है कि हमने जब कोई चीज़ लिखी होती है तो हमें सारा का सारा मटेरियल बड़ा ही क्लास का लगता है, लगता है ना, आपको भी लगता होगा।
तो आप क्या करते हैं, जो आपको चीज़ें पसंद हैं, ज़रूरी नहीं है कि तीसरे चौथे साइंटिस्ट को या रीडर्स को पसंद आए। So you have to omit those needless words, यानी कि वो वर्ड्स जो गैर ज़रूरी हैं। और इसको पाने के लिए आप क्या कर सकते हैं, आप किसी रिव्यूअर से पूछ सकते हैं या अपने सीनियर से पूछ सकते हैं या को ऑथर से पूछ सकते हैं कि ये मैंने पैराग्राफ लिखा है, प्लीज़ इसमें से देखिए कौन से गैर ज़रूरी अल्फाज हैं, मुझे तो सारे सही लग रहे हैं बट व्हाट यू से। तो आप कम्युनिकेशन करते हैं दूसरों के साथ। अच्छा जी, इसकी छोटी सी एग्जांपल मैं देता हूँ आपको। अब कुछ लोग बहुत ही ज़्यादा गैर ज़रूरी अल्फाज का चुनाव करते हैं, तो प्रिंसिपल ऑफ word choices के अंदर ये मैं सोशल मीडिया की एग्जांपल आपके सामने लेके आ रहा हूँ। अगर आप यहाँ पे गौर करें तो इस बंदे ने, ह्यूवी हुआ ने तकरीबन 17 अगस्त 2022 को ये पोस्ट की थी और उसने लिखा था how would you rewrite he was born in 1991। ठीक है, कि आप इस चीज़ को कैसे लिखेंगे कि वो 1991 में पैदा हुआ। तो to avoid plagiarism and I want to see how ridiculous we can go, we can get lots of laughs. अच्छा जी, लाफ आउट ऑफ लॉर्ड, पता नहीं क्या था, जो भी था। Can you do it in your way. अब आप जरा थोड़ा सा वीडियो को पॉज करें और please write down these things into the comment section कि आप ही वाज बॉर्न इन 1991, आप अभी गैर ज़रूरी अल्फाज का चुनाव करके जस्ट सिर्फ प्लेजरिज्म को रिमूव करने के चक्कर में आप इसको कैसे लिख सकते हैं। ठीक है, he was born in 1991। Let's see लोगों ने क्या जवाब दिया। लोगों ने जवाब दिया, coming into existence has never been a remarkable event yet on one dreary day in the year 1991 in a hospital somewhere far off he came into being. उसी चीज को इस बंदे ने इस तरीके से लिखा। फिर यहाँ पे एक और तरीका, he came into the world quietly an unremarkable event, unforgettable in the grand scheme of things. After all there was money to be made. The year was 1991, the year in which legends came into being, but not him though. After all he paled in comparison to Azealia Banks. यानी कि जो उस वक्त अजीलिया बैंक्स बनी थी या एक कोई किसी एंटिटी का नाम होगा या किसी पर्सन का नाम होगा, उनके साथ साथ ये बंदा भी 1991 में पैदा हुआ या हुआ। अच्छा, अब आप गौर करें कि लोग गैर ज़रूरी अल्फाज को लिख के किस तरीके से एक सेंटेंस को बड़ा कर रहे हैं, एक्सटेंड कर रहे हैं और साथ साथ प्लेजरिज्म को भी रिमूव कर रहे हैं। यानी कि जो ये वाली चीज़ लिखी थी साइंटिफिकली ऐसे लिखा जाता है। Obviously this is not the right way, वो सिर्फ मजाक उड़ा रहे हैं, ये सार्केस्टिक हो रहे हैं। तो ये दो एग्जाम्पल्स मैंने दी हैं। अगर आप इस ट्वीट को सर्च करें, यहाँ से स्क्रीनशॉट लेके भी आप सर्च कर सकते हैं गूगल पे, या 17 अगस्त 2022 का इस बंदे का ट्वीट देखें तो you will see fantastic answers. लोगों ने किस तरीके से मजाक उड़ाया उन लोगों का जो गैर ज़रूरी अल्फाज का चुनाव करते हैं। इसका मतलब है we don't need to use गैर ज़रूरी अल्फाज and we have to omit those needless words that will make our words very, I would say nice.
देन आता है sentence structure. Sentence structure के अंदर you have to write short sentences, यानी कि बहुत लंबे नहीं लिखने, ठीक है, और ये भी नहीं है कि तीन तीन चार चार वर्ड्स के सिंपल सेंटेंसेस आपने लिख देने हैं। We will talk about that in a minute. And do not string ideas together, मतलब मल्टीपल आइडियाज को इस तरीके से स्ट्रिंग नहीं करना कि एक ही सेंटेंस के अंदर उनको लिखने बैठ जाएं। You can do one thing at a time. तो सेंटेंस बनाने का रूल ये है कि शॉर्ट सेंटेंसेस बनाने हैं, कम्प्लेक्स, सिंपल और कंपाउंड भी बना सकते हैं, but not really long, like तीन चार लाइनों का एक सेंटेंस ना हो। डोंट स्ट्रिंग आइडियाज टुगेदर, एक आइडिया पे एक ही सेंटेंस हो और उससे आगे कनेक्टिंग वर्ड यूज करते हुए आप दूसरे आइडिया की तरफ मूव करें, वन एट अ टाइम, ठीक है। अब इसकी कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे हमारे पास तीन किस्म के, अ, सेंटेंसेस होते हैं, यानी कि सिंपल सेंटेंस है, कंपाउंड सेंटेंस है एंड कॉम्प्लेक्स सेंटेंस है। सिंपल सेंटेंस क्या होता है, जिसमें सब्जेक्ट होता है, वर्ब होता है, प्लस काइंड ऑफ कॉम्प्लीमेंट, यानी कि शी स्माइल्ड, ठीक है, शी रैन या ही रैन, समथिंग लाइक दिस। तो आप बहुत ही सिंपल सेंटेंस, यानी कि दो अल्फाजों का एक जो है, दो अल्फाज का two words make one sentence. और यहाँ पे अगर आप गौर करें कंपाउंड सेंटेंस के ऊपर, two or more simple sentences joined by a coordinator and punctuation, यानी कि शी स्माइल्ड कॉमा हमारे पास पंक्चुएशन आ गई एंड शी लाफ्ड, तो ये हमारे पास हो गया कंपाउंड सेंटेंस। इसी तरीके से हमारे पास कॉम्प्लेक्स सेंटेंस है। कॉम्प्लेक्स क्या होता है? An independent idea and a dependent idea in one sentence. एक इंडिपेंडेंट और एक डिपेंडेंट आइडिया। यहाँ पे हमारे पास सिर्फ दो चीजों को हमने जोड़ा है, she smiled and she laughed, ये दोनों कनेक्टिंग है। यहाँ पे डिपेंडेंट एंड इंडिपेंडेंट का रोल है, यानी कि she smiles when she is happy, मतलब जब वो हैप्पी होगा उस पर डिपेंड करता है वो स्माइल करेगा। अब कोई बंदा अगर सैड है तब स्माइल करे तो इसका मतलब क्या है, या तो उस बंदा को कोई गहरी चोट लगी हुई है, या on the other side, uh, he और she is not mentally perfect और मेंटली, uh, गुड। तो दो तरीके हो सकते हैं, ठीक है। सो हमारे पास simple, compound and complex sentences हम इजीली बना सकते हैं। अब इसको और भी डिटेल में देखते हैं, मसला नहीं है कोई भी। लेट्स सी, सिंपल सेंटेंसेस के अंदर are basic sentences which consisting of a, which consist of a, या आप कह सकते हैं sentences consisting of a single independent clause. इसमें एक सिंगल इंडिपेंडेंट क्लॉज होती है। They contain a subject and a predicate and express a complete thought, ठीक है। तो इसके अंदर आप क्या करते हैं, कंप्लीट थॉट को यहाँ पे बताते हैं। एन इंडिपेंडेंट क्लॉज होती है इसके अंदर, which is a group of words that contain a subject and a predicate and expresses a complete thought. It can stand alone as an, as a sentence. अब, अब ये क्या चीज होती है, इसको हम गौर से समझते हैं। हमारे पास सिंपल सेंटेंस के अंदर बेसिक सेंटेंस होता है, ये basically consisting of a single independent clause. Single independent clause है, क्लॉज का मतलब होता है कोई भी एक चीज जो हम किसी, अ, इंग्लिश के वर्ड्स को यूज करते हुए कोई फाइनल थॉट बताते हैं, ठीक है। अभी इसको और भी डिटेल में पढ़ते हैं। They contain a subject and a predicate and Express a complete thought. अगर आप गौर करें सिंपल सेंटेंस में शी स्माइल्ड, ठीक है, एक ही हमारे पास क्लॉज है which is an independent clause, she smiled, और हम इसके अंदर अगर आप गौर करें यहाँ पे हमारे पास प्रेडिकेट भी है, प्रेडिकेट भी इसे बोलते हैं और एक्सप्रेस अ कंप्लीट थॉट भी है। अब इसको गौर से देखते हैं। An independent clause is a group of words, यानी कि वर्ड्स को जब जोड़ते हैं तभी सेंटेंस बनता है ना। That contains a subject, subject क्या है हमारे पास, शी। सब्जेक्ट के बाद and a predicate and expresses a complete thought, ये हमारे पास आ गया प्रेडिकेट, या एक कंप्लीमेंट भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है जो उस सब्जेक्ट के साथ रिलेटेड है, जो उस सब्जेक्ट के बारे में बता रहा है। शी स्माइल्ड, तो ये हमारे पास क्या हो जाएगा, बेसिकली कंप्लीटिंग अ थॉट। एक थॉट क्या है, एक प्रॉपर इंफॉर्मेशन है जो हमें एक प्रॉपर सेंटेंस बना के दे रही है। It can stand alone as a sentence, ठीक है। तो एक इंडिपेंडेंट क्लॉज एक हमारा सेंटेंस बनाती है जिसे हम सिंपल सेंटेंस बोलते हैं। इसकी एग्जांपल भी देखते हैं, आपको और भी समझ आ जाएगा, and then we will see. Usually structure इसकी क्या होती है, सब्जेक्ट होता है, पर्सन हो सकता है, प्लेस, थिंग और आइडिया दैट इज डूइंग और बीइंग समथिंग। आप कोई भी आइडिया भी लिख सकते हैं, सब्जेक्ट को एक पर्सन भी बना सकते हैं या कुछ भी इसमें डिस्कस कर सकते हैं। एंड देन प्रेडिकेट क्या होता है, the part of sentence that tells something about the subject, usually including a verb, ठीक है। और ये यूजुअली क्या होता है, एक वर्ब होती है जो उस एक सब्जेक्ट के बारे में हमें इंफॉर्मेशन दे रहा होता है, ठीक है। तो सिंपल, uh, सेंटेंस की स्ट्रक्चर कुछ इस तरीके से। इसकी एग्जांपल्स जो हैं सिंपल सेंटेंस की, द ट्रक इज डेकोरेटेड, इसमें सब्जेक्ट है the truck, reflects the cultural tradition of elaborately decorating trucks in Pakistan. Predicate है इज डेकोरेटेड, तो वर्ब हमारे साथ पास आ रही है और किसी चीज का होना, कहना, सहना, पाना, खाना पीना, वो सारा इसमें आ जाएगा। So the truck is decorated. फिर अगली हमारे पास जो एग्जाम्पल है इसकी, शी वियर्स अ शलवार कमीज, ठीक है, और शी मतलब सब्जेक्ट, प्रेडिकेट है वियर्स अ शलवार कमीज, ठीक है। तो ये भी हमारे पास सिंपल सेंटेंस है। फिर एक और आ जाता है, बिरयानी इज डिलीशियस, ठीक है, they celebrate Eid, the call to prayer sound sounds, ठीक है। सो ये हमारे पास कुछ, कुछ एग्जांपल्स हैं सिंपल सेंटेंस की। अब आपने क्या करना है, अपना टाइम लें और अपने सब्जेक्ट से रिलेटेड कोई दो या तीन सिंपल सेंटेंसेस कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर लिखिएगा। आप याद रखें कि Scientific Writing को सीखने के लिए प्रैक्टिस बहुत ज़रूरी है। अगर आप मुझे सुनते जाएंगे आप कुछ नहीं सीख पाएंगे। This is just a kind of, uh, radio या एफ एम वन ओ वन आपके लिए, लेकिन अगर आप लिखेंगे साथ साथ प्रैक्टिस करेंगे then it will help you a lot. Simple sentences की दो से तीन examples please write down in the comment section. Hopefully आपने लिख दी होंगी। अब आगे चलते हैं, अगर नहीं लिखी तो उस वीडियो को पॉज कर दें और please write down in the comment section. Compound sentence क्या होता है? Compound sentences are sentences that contain two और मोर इंडिपेंडेंट क्लॉजेस। इसमें दो इंडिपेंडेंट क्लॉजेस हो सकती हैं, दो से ज्यादा भी हो सकती हैं, और वो ज्वाइन की जाती हैं बाय कोऑर्डिनेटिंग यूजिंग कॉन्जुगेशन और अ सेमीकोलन, ठीक है। Conjunction, not conjugation, conjunction, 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 sorry for that, conjunctions और अ सेमीकोलन।
अब आपने कमेंट सेक्शन में बताना है कि यहाँ पे क्या गलती मैंने की है। So it will actually increase our understanding as well कि आप पूरी वीडियो देख रहे हैं। अब यहाँ पे कंपाउंड सेंटेंसेस के अंदर दो इंडिपेंडेंट क्लॉज हैं या उससे भी ज़्यादा हो सकती हैं जो कंजंक्शन और सेमीकॉलन के साथ हमने जोड़ी होती हैं। For example, each independent clause in a compound sentence can stand alone as a complete sentence. यानी कि दो हमारे जो सिंपल सेंटेंसेस हैं उन दोनों को अगर हम मिलाएं तो हमारा कंपाउंड सेंटेंस बनता है, but they are combined to show a relationship between ideas. हमने जो दो सेम आइडियाज को रिलेशनशिप के थ्रू शो करवाने के लिए सिंपल सेंटेंसेस को जब हम जोड़ते हैं उसे कंपाउंड सेंटेंस बोला जाता है। अब कंपाउंड सेंटेंस के अंदर क्या होता है, हमारे पास इंडिपेंडेंट क्लॉजेज होती हैं। फॉर एग्जांपल की कंपोनेंट्स जो हैं कंपाउंड सेंटेंस के वो होते हैं, फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं बताता हूँ independent clause. Each part of compound sentence is an independent clause with its own subject and predicate. यानी कि हर एक इंडिपेंडेंट क्लॉज एक प्रॉपर सेंटेंस होगा, ठीक है। कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन क्या होगी, these are used to join the independent clauses. The most common are for, nor, and, but, or, yet and so. ये कुछ मोस्ट कॉमन कंजंक्शंस हैं जो सेंटेंस को जोड़ती हैं, so, yet, or, but, nor and for, ठीक है। Often remembered by the acronym fan boys इसे बोला जाता है। फैन बॉयज क्या है? For, and, nor, but, or, yet, so. तो फैन बॉयज क्या चीज़ है? बेसिकली फैन बॉयज कंजंक्शंस हैं, कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शंस जो कंपाउंड सेंटेंस को बनाते हुए इंडिपेंडेंट क्लॉजेस को जोड़ने में हेल्प आउट करती हैं, यानी कि दो सिंपल सेंटेंसेस को जोड़ने में। सेमीकोलन क्या होता है? A semicolon can also, uh, joint, uh, also join independent clauses without a coordinating conjunction. इसके अंदर आप सेमीकोलन भी यूज कर सकते हैं without using any these, any of these coordinating conjunctions. लेकिन एक अच्छा इंग्लिश का राइटर जो है या एकेडमिक राइटर है, साइंटिफिक राइटर है, वो ज़्यादातर इन कोऑर्डिनेटिंग फैन बॉयज को यूज करता है, यानी कि for, and, nor, but और येट, सो। ठीक हो गया। अब हमारे पास अगली चीज आती है कंपाउंड सेंटेंसेस की examples with the coordinating conjunction. अगर हम कंजंक्शन यूज कर रहे हैं तो ये फर्स्ट पार्ट में एग्जांपल्स हैं, अगर नहीं यूज कर रहे, सेमीकोलन यूज कर रहे हैं तो सेकंड पार्ट में हमारे पास एग्जांपल है। तो पहली एग्जांपल क्या है? I wanted to go for a walk but it started to rain. अब देखें इट स्टार्टेड टू रेन एक सिंपल इंडिपेंडेंट क्लॉज है और ये हमारे पास एक सिंपल इंडिपेंडेंट क्लॉज यहाँ पे है, ठीक है। I wanted to go for a walk, मैं वॉक के लिए जाना चाहता था लेकिन बारिश स्टार्ट हो गई। तो इसका मतलब यह है कि ये कॉमा और बट हमने दो चीजें यूज की हैं यहाँ पे। कॉमा तो पंक्चुएशन में आ जाएगा, बट हमने as a coordinating conjunction use किया यहाँ पे। सो दो सेंटेंसेस को ऐसे जोड़ा है। अब देखें दोनों आपस में लिंक्ड भी हैं, इनका रिलेशनशिप होना बहुत जरूरी है, otherwise you can not join them. और यूजुअली Scientific Writing के अंदर बहुत ज्यादा लोग सिर्फ गलती इस वजह से कर जाते हैं क्योंकि उनका लिंक नहीं बन रहा होता, एम ही सेंटेंस को जोड़ देते हैं, ठीक है। फिर इंडिपेंडेंट क्लॉज वन इसके अंदर ये वाली है, बट हमारे पास कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन है, and it started to rain हमारे पास इंडिपेंडेंट क्लॉज टू है।
फिर हमारे पास आता है सेमी कॉलन के थ्रू जोड़ना, जैसे ये है she studied hard for the exam, फिर semicolon she passed with flying colours. तो आप ऐसे भी यूज कर सकते हैं। सो यूजुअली क्या होता है Scientific Writing के अंदर जब आप कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शंस को यूज कर रहे होते हैं ना, तो वो ज़्यादा बेटर होता है। बट समहाउ एक Scientific Writing के आर्टिकल के अंदर it's always better to use at least one और two semicolon sentences just to show the variety कि आपको लिखना आता है, you know the basic rules of writing. ठीक है, सिंपल सेंटेंसेस हमने पढ़ा, कंपाउंड सेंटेंसेस पढ़ा। कंपाउंड सेंटेंसेस में क्या होता है, दो सिंपल सेंटेंसेस जुड़ते हैं और उनके अंदर कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन होती है या सेमी कॉलन होता है। So this is how you can actually make two kind of sentences easily. अब आगे चलते हैं। यहाँ पे अगर आप गौर करें तो हमारे पास है complex sentences, which is the third type of sentences. Complex sentences are sentences that consist of one independent clause and at least one dependent और सबॉर्डिनेट क्लॉज। अब इसमें क्या है, दो सेंटेंसेस को ही जोड़ना है, लेकिन एक जो है वो इंडिपेंडेंट है और दूसरी उसी पे डिपेंड कर रही होगी। ठीक है, यानी कि दोनों एक दूसरे के साथ लिंक्ड हैं और डिपेंडेंट हैं, यानी कि एक के बिना दूसरी नहीं बन सकती, सबॉर्डिनेट नहीं बन सकती। So the dependent clause provides additional information to the main idea but cannot stand alone as a complete sentence. ठीक है, डिपेंडेंट क्लॉज की बात हो रही है, यानी कि दूसरी जो है वो अकेला नहीं आप सेंटेंस लिख सकते। यहाँ पे अगर देखें पिछले में कंपाउंड सेंटेंस में हम लिख पाए थे इट स्टार्टेड टू रेन भी हम लिख सकते हैं, बारिश स्टार्ट हो गई है, और यहाँ पे अकेला I wanted to go for a walk भी लिख सकते हैं। तो सो दोनों हम अकेला अकेला लिख सकते हैं, लेकिन कम्प्लेक्स सेंटेंस में हम दोनों अकेले अकेले नहीं लिख सकेंगे। We will see in example, but complex sentences often use subordinating conjunctions to link the dependent clause to the independent clause. ठीक है, तो हम यहाँ पे सबॉर्डिनेटेड कंजंक्शंस को यूज करेंगे। अब सबॉर्डिनेटेड कंजंक्शंस कौन सी हैं, लेट्स सी। हमारे पास कॉम्प्लेक्स सेंटेंस की एग्जांपल्स और की कंपोनेंट्स हम देखते हैं। इंडिपेंडेंट क्लॉज जो है वो हमारी द मेन क्लॉज होती है, ठीक है, जो स्टैंड अलोन भी कर जाती है। डिपेंडेंट क्लॉज वो वाली होती है जो clause can not stand alone but it depends on independent clause, ठीक है, और उसका मीनिंग जो है वो इसके साथ जुड़ा होता है। सबॉर्डिनेटेड कंजंक्शंस क्या है? Words that link dependent clauses to independent clauses, यानी इन दोनों को जोड़ने के लिए, ठीक है, इन दोनों को जोड़ने के लिए जो हम यूज करेंगे, these are different kind of words than fanboys. Fanboys are different kind of words और ये जो हैं subordinated conjunctions, these are different. तो हम देखते हैं word that link dependent clauses to the independent clauses, such as because, since, although, if, when, while and after. तो ये हमारे पास सबॉर्डिनेट, uh, सबॉर्डिनेटिंग कंजंक्शंस हैं। पिछली हमारे पास थी फैन बॉयज, जो हमारे पास हैं कंजंक्शंस ओनली, और those are use to make compound sentence. Complex sentence के अंदर हम सबॉर्डिनेटेड कंजंक्शंस को यूज करते हैं। अब इन दोनों में मेन फर्क क्या है, यहाँ पे हम देखते हैं हमारे पास है जनाबे वाला कंपाउंड सेंटेंस जिसमें दोनों अलग-अलग भी हाथ हिल सकते हैं, ठीक है। ये है हमारा कम्प्लेक्स सेंटेंस, ये दोनों जुड़े हुए हैं और एक जो है वो अकेला हिल सकता है, लेकिन ये जो राइट हैंड है ये इसी के साथ हिलना है, ठीक है। आप ये समझ लें कि ये वाला एक पंख हिल सकता है, ये राइट वाला अकेला नहीं हिल सकता। So you have to put it like this. तो right hand is dependent on this one. This is how you can understand this independent and dependent clause, और होपफुली आपको कम्प्लेक्स सेंटेंस की समझ आ गई होगी। अब कम्प्लेक्स सेंटेंस कैसे होते हैं अभी देखते हैं। Because it was raining we cancel the picnic, ठीक है। यहाँ पे हमने रीजन दी है, वी कैंसिल द पिकनिक जो है वो क्यों की, बिकॉज इट वाज रेनिंग। और आप बिकॉज को स्टार्ट में भी ला सकते हैं, ठीक है। We cancel the picnic because it was raining भी कर सकते हैं। So this is how independent clause है, we cancel the picnic, and dependent clause है because it was raining. Because it was raining is dependent on cancel the picnic, ठीक है। सबॉर्डिनेटेड कंजंक्शन है because, and then she will succeed if she works hard. Dependent clause क्या है, she will succeed. Independent clause है she will succeed. Dependent clause क्या है कि अगर वो मेहनत करेगी, ठीक है, मेहनत, मेहनत करेगी तो कामयाब हो जाएगी, sorry. And then we have subordinating conjunctions, if इसके अंदर सबॉर्डिनेटिंग कंजंक्शन है। And then you have another one, although he was tired he finished his homework, ठीक है, ही फिनिश्ड हिज होमवर्क है इंडिपेंडेंट क्लॉज, डिपेंडेंट क्लॉज है ऑल्दो ही वाज टायर्ड, और सबॉर्डिनेटेड कंजंक्शन है हमारे पास ऑल्दो, ठीक है। So this is how you can create different complex sentences as well. अब सेम वही चीज़ है, आपने सिंपल सेंटेंसेस की, कंपाउंड सेंटेंसेस की एंड कॉम्प्लेक्स सेंटेंसेस की दो से तीन एग्जांपल्स आपने each of these sentence type की राइट डाउन करनी है in the comment section. It will help you to increase your knowledge as well. अब यहाँ पे अगर गौर करें, हमारे पास कुछ लोग चार टाइप्स भी बोलते हैं सेंटेंसेस की। सिंपल हमने देख ली, कॉम्प्लेक्स हमने देख ली, फिर आती है कंपाउंड। अब कंपाउंड में क्या होता है, one independent and one dependent clause जो है हमारे पास यहाँ पे मौजूद होती है, जो हमने पहले भी पढ़ा। कम्प्लेक्स के अंदर टू इंडिपेंडेंट क्लॉजेज हमने देखा था, और यहाँ पे sorry it's, it's written differently. Compound के अंदर आपके पास जो है वो दो इंडिपेंडेंट होते हैं, दिस इज रॉन्ग हेयर। और कम्प्लेक्स के अंदर आपके पास, अ, एक इंडिपेंडेंट और एक डिपेंडेंट होती है। अच्छा जी, कंपाउंड और कम्प्लेक्स अगर आप इन दोनों को मिलाएं, at least two independent and one dependent clause आ जाती है, which makes a bit bigger sentence. For example, because I am cultured, I love dogs and I appreciate cats, ठीक है। So this is how you can see. तो ये एग्जाम्पल जो है ये मैंने इंटरनेट से ली थी, but this is wrong example. बताने का मकसद ये है कि आप इंटरनेट से जो भी उठाते हैं वो ठीक नहीं होता, so you need to confirm that. अब आपने क्या करना है, simple, compound, complex and compound complex, चार किस्म के सेंटेंसेस बनाने हैं and it will help you to understand कि किस तरीके से हम इसको देख सकते हैं। अब यहाँ तक मैं आपको इतना ही बताने वाला था। नेक्स्ट लेक्चर के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से आप पैराग्राफ को स्ट्रक्चर कर सकते हैं। पैराग्राफ को स्ट्रक्चर करना is a big thing in itself.
और बिल्डिंग ब्लॉक्स ऑफ writing का वो हमारा अगला लेक्चर होगा। अपना ख्याल रखें, कमेंट सेक्शन में प्लीज़ असाइनमेंट्स को ज़रूर लिखा करें, it will help you and see you in the next lecture. Take care, अल्लाह हाफिज़।